गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स प्यारे वच्च्छों असी अपने लास्ट लेक्चर दे बिच डॉपी वीविंग दा टॉपिक शुरू किते था ही जो की वीविंग टक्मोलोजी सुजेक्ट दिना रेलेक्टेट सी लास्ट लेक्चर दे बिच असी डॉपी बड़े पर गोजेन आली असी सिंगल लिफ्ट डॉपी स्टडी कीती सी अज असी उससे लेक्चर नों अग्गे लंदे वे असी अज डबल लिफ्ट डॉपी बारे डिसकस करांगे डबल लिफ्ट डॉपी देविच की है यह कह रहा है कि most डॉपी यूजट इन कॉटन इंडॉपी नाव और अन्द डॉपल अडबल लिफ्ट प्रिंसीपल जडी कॉटन इंडश्ट डॉपी देविच आज जड़ियां भी डॉपी यूजट हो रही है दॉज़िए तो आसी तसे की की single lift doby cotton industry ते विचे उन बिल्कुल भी यूज नहीं होंदी, यह में mainly, silk weaving वास्ते mostly held उन्ते यूज कीती होंदी है, ठीक है, बट इसनों असी cotton industry ते विचे जिते सानों production जाला चाहिए दिया है, उन्ते इसनों use नहीं कर सकते, single lift doby नो, असी उन्ते mostly market ते विचे अजकल double lift doby चलती है, जो की cotton industry ते विचे use होंदी है, अगर next point है, it works at higher speed, यह जड़ी double lift doby है, यह high speed ते कम करती है, अगर जड़ी single lift doby से, वो slow speed ते, वो mostly handling ते use होंदी है, यह जड़ी double lift doby है, यह production भी जादा है, cotton industry ते विचे use कर सकते है, ते high speed ते कम करती है, and also third point, it possesses more advantages as compared to single lift doby, इस double lift doby, the advantage is जादा है, benefit जादा है as compared to single lift doby नो, next step, character sketch of double lift doby, double lift doby थी character sketch की ने, फेला point, it forms an open shed, double lift doby थी सब तो बड़ी advantage है, it forms an open shed, but अही last single lift doby परेसी हो बनाती ही के डा, bottom close shed, bottom close shed, उन एज़ी डॉपी है double lift doby थी open shed बनाती है, thus heels are required to move from top to bottom, or from bottom to top when the pattern requires a change, देखो आ है open shed, यह बारती थी थी तो डॉप लेर थी बाटम लेर, shed खुला है, यह जड़ा shed है, यह shed है, that is your open shed, यह मशीन थी shed हमेशा ही खुला रहेंदा है, ठीक है, मालो साथी top layer दे विच, this is your top layer, इस top layer दे विच पंजात आगे ने बारते, bottom layer दे विच भी पंजात आगे, shed हमेशा ही खुला रहेंगा, उन इस पंजात आगे विचो मालो, top layer तो कुछ तागे, 10 तागे, अई चानने है कि अगली pick दे विच थले जान, ते असी चानने है कि bottom layer तो मालो 5 तागे उत्ते जान, ताँ सिर्फ ओही तागे move करनगे, 10 ते 10 तागे, 10 तागे top तो bottom ते जानगे, ते 5 तागे bottom तो top ते जानगे, बाकी सारे तागे अपनी as it is open position ते खड़े रहेंगे, top ते bottom दे विच, तो as करके एदा नाम दता गया, open shed, यह shed हमेशा ही खुला ही रहेंदा है, बट ओही तागे move करते ने, जड़े सानू अगली pick ते, कुछ design दे विच, according to design requirement, जड़े तागे सानू down चाहिए, top to bottom ते चल जान दे ने, cross shed, इस double lift dobbby दे विच, जड़े weft ते beating हुन दी है, जड़े read आके, एथे as position दे आके beat करती है, वो जड़े तागे आपचे cross हो यंदे ने, उस time ते beat करती है, बट जड़े single lift dobbby सी, वो ते weft ते beating सी, वो जड़े shed close हो यंदा ही, उस time ते beating हुन दी सी, बट इस case दे विच, जड़े weft ते beating है, वो cross shed दे विच हो रही है, shed ज़ो आपचे cross हुन दा हुन दे, उस time ते weft ते beating हुन दी है, विच प्रवाइड बैटर कवर, एंड क्लोथ बिकम कंपक्ट, उस दिना आल सारा benefit के इंदा है कि सा ड़जड़ा क्लोथ कपड़ा बन्दा हो, काफी कंपक्ट बन्दा है, असी कपड़े दे विच, ज़ादा पिक्स पर इंच ले सकते हैं, बैटर कवर सा नों कपड़े दा मिलता है, ये weft दे beating करन दे benefit ने इंदा क्रोश च्रो काफ़े हैं, पांट सुखयब ही, इंदा क्रोशेट, डॉबल हुक ग्न्दोल अग्राट धैल ही, दौन धाल हो, क्लोन दाभार बन्दा, क्लोल है। नेकस्ट है Double LIP adopted by भारे इस ड्रिवन ज्रीबन व Commerce from the bottom of the Loom जढिदी मोशन में भाद मुल काल में ज्रीव मुंकल भादो रलोम स्पितना है लिए श्नंड़िषें होलार भी कि टा आगें ते strain, tension काटना दिया, but वो ही अगर single lift doggy दी कल कर देता होते वार देता गें ते strain जाधा आंता सी, less wear and tear of the working parts, machine दी moving parts दी रगड वो इस particular doggy दे विच भी काटना है, steady working of machine life is prolonged, आगे, machine दी जड़ी working बड़ी steady है, इस machine दी जड़ी life है, वो जाधा लंबी है, यह जड़ी double lift doggy है, double lift जड़ी आई है, यह cotton industry दे विच बहुत ज़ादा प्रेफर के दिया दिया, types of double lift doggy, साथको double lift doggy केड़ी करिया है, headless lay doggy, जिन्हों cake lay doggy भी करने है, black burn doggy, cross border doggy, burn lay doggy, doggy दे, dog cross and null chain doggy, यह साथे को double lift doggy दे, जो market दे विच अवेलेबल है, पहले आसी discuss करांगे, headless lay और cake बले doggy बारे, यह कह रहे है, it is a negative doggy, यह जड़ी doggy है, यह negative doggy है, उन negative doggy की हुन दिया है, एक positive doggy हुन दिया है, जो देखो negative doggy की हुन दिया है, इस बारे में अलग तो लक्षर लबाँगा, negative तो positive doggy बारे, for the timing, तुसी यह understand कर लो, कि negative doggy असी उस doggy नो कमागे, जड़ी की heel shaft नो उत्ते ते लिफ्ट करदन दिया है, बाट उन्हों थल्ले ने लिया सकती, negative doggy ओ, जड़ी heel shaft नो lift ते करदन दिया है, जदो heel shaft lift हुन दिया है, ता top line of shed बंजनता है, top shed बंजनता है, वो जड़ी doggy है heel shaft नो lift ते कर सकती है, बाट डाउन निल्या सकती, down currently सानो heel shaft ते निचे, springs लगाने बंदे हैं, ता कि वो उसनो निचे लेके अपनी initial position ते लेया है, जड़ी heel shaft नो lift ते लेया सकती है, इस तरह दी जड़ी doggy है उसनो आही positive doggy करने है, जड़ी सा heel shaft से ले ड़बी है, एक negative doggy है, जड़ी सिरफ heel shaft नो lift कर सकती है, तो form the top line of shed, बाट ड़बी उसनो निचे ना सकती, निचे लेयाने सानो heel shaft ते निचे, अडिशनल मेकैनिजम लगाने पन देने जिस तरह स्प्रिंग्स लगाने पन देने तांकि वो उस हील शाफ मुं बैक डाउन पोजीशन ते ले आवे तो यह जड़ी साथी डॉबी है that is your negative डॉबी second it is a single jack lever डॉबी यह जड़ी hetra slay डॉबी है it's a single jack lever हुंता है दो jack lever नहींदे single jack डॉबी है तो यह जड़ी डॉबलिफ डॉबी है वली hetra slay डॉबी तो यह जड़ी open shed बना दी है it can run at higher speed यह जड़ी डॉबी है यह higher speed ते run कर दी है beating of weft is performed or done in cross shed weft ती जड़ी beating है और cross shed दे बिच किती जन दी है it is a horizontal negative यह जड़ी दासता है single jack यह जड़ी तो यह जड़ी डॉबलिफ डॉबी यह जड़ी and it is mostly used for cotton mills यह cotton mills दे भी चे बहुत ज्यादा यूश हुन दी है यह जड़ी में इंपॉर्टन क्रेटर्टर्स किचने यह जड़ी है headless ले डॉबी है के गले डॉबी दी यह होदा headless ले यह के गले डॉबी दा प्रिंसीपल दी वोदा working procedure है सरब उन्हें इस दे विच इस डॉबी दे विच पे ले यह पार्स तेखलो केड़ी केड़ी हान इस आर आर इस यह अप्राइट रॉड यह ताठी अप्राइट रॉड है ठीक है यह जड़ी अप्राइट रॉड है यह फदर बॉटम शाफ टे लिवर दे नाग कनेक्टर न दी है मेंस इस अप्राइट रॉड नो जड़ी मोशन आरी है यह यह फ्रम दा बॉटम शाफ आप दा नूम नीचे बॉटम शाफ लगें दियो ओधे ल लिवर तो इसनों मोशन आरी है तो बॉटम शाफ जो ही कुम दिय है वो फदर मोशन ट्रस्टर करतां दिय है इस आर नो आर इस यो अप्राइट रॉड अप्राइट रॉड फदर क्नेक्टिड है यह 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 AB is your T lever, यह पूरा T lever है, upright rod, जिन्नु की motion आ रिया है, from the bottom shaft of the loom, वो connected है, with the T lever, AB is your T lever, यह देखो, AB is your T lever, जो की centered है, at the C, that is your dobby shaft, यह यह centered है, dobby shaft, इस T lever देनाल, AB is your T lever, अर T lever देनाल, दो knife लगया है, D and E, D knife, top position दे लगया है, E knife, bottom, दो knife ने, top knife दे, bottom knife, D is your top knife, and E is your bottom knife, यह दोने T lever देनाल connected है, D knife है, वो top position, वो T lever दे, top position दे connected है, जड़ा bottom knife E है, और T lever दे, bottom दे connected है, उस तो अगए देख्या जायें, यह दो जड़िया hooks ने, that is P and Q, P and Q are the hooks, P and Q, दो hooks ने, ठीक है, ता नूँ hooks ता पिछे दस्या सी न, कि double hooks मिलके, एक heel shaft नूँ lift का दिया, आ देखो, आ दोने double hooks, that is your double hook, एक, P is your top hook, and Q is your bottom hook, एक देखो, hook, P ता दी top hook है, ते Q ता दी bottom hook है, एक दोने P ते क्या हो hooks, top hook, एक bottom hook, अपराइट, इस अपराइट M, N दे नौल कनेक्टेद है, there it is your, and this is your upright, एक अपराइट M, N, M, N is your upright, P is your top hook, Q is your bottom hook, एक दोने जड़िया hooks ने, अपराइट M, दे N, उझे नौल कनेक्टेद किती दिया, ठीक है, अपराइट M, N दे center तो, असी FGH, FGH, एसा डाइगा है, jack lever, एक देखो, FGH, FGH, this is your FGH, एक पूरा A हनदा है, इस उनौल कनेने, jack lever, जो की upright M, N दे center ते connected है, at the position H, add the position H, आदे कोई थे connect किते रहे, ठीक है, उस तो बाद, इस bulk lever दे नाल, असी, एक कॉर्ड दो निकाल के, फदर heel shaft, टाइ किती दिया, ठीक है, ते एए जड़ा bulk lever है, एए at the position of G, फलक्रम किते दा है, एए दे कोई G, इस G position ते, एए जड़ा bulk lever है, एए फलक्रम किते दा है, फलक्रम हुनता है, जड़ा fix point हुनता है, जड़ा fix point हुनता है, मिस कुछ भी movement होवे, एए बड़ा point अपनी जगा ते fix रहेगा, जिस तरह साथी knees हुन दिया, लेक्स दे बिच साथी knees हुन दिया, असी चाहिए बैठिये या खड़े होजेए, साथी knees हमेशा अपनी position ते रहन गया, ऐसे तरह ही एए साथा, को साथा, उस केस ते साथा हो गया, फलक्रम पॉइंट साथी body दिया, उसे तरह ही, एए G, G is your फलक्रम पॉइंट, चाहे एए अपनी जगा तो खिल लेगा, ठीक है, उस तो बाद, इस L is your hill shaft, K is your V quad, ठीक है, I is your dobby barrel, एए dobby barrel होंदा है, ठीक है, dobby barrel दो उत्ते है, अथी latest changed है होंदी है, legs, this is your J, latest chain होंदी है, ठीक है, ते इस dobby barrel दे उत्ते हैं, दो तरह हम दे फीलर्स होंदीने, S Y ते T Y S Y T Y आ दिखो आ बले फिर्ल हो उरुने S Y Sides दे दोनरी आ दिए T Y एदो पो S Peng долларов 콘स्ष पुझेशन दे शूख किते हैं S Y and T Y जड़ा S Y हुंदा ओ ताझा स्टेट फिर्लर हो हुंदा जड़ा TY हुन्द है, वो ताड़ा curved filler हुन्द है, यह देखो, SY and TY, that is your straight filler, that is your bent filler, जचे bend प्यांद जादा, यह state filler हुन्द है, SY is your straight filler, TY is your bent filler, यही रोड हुन्द है, यह रोड ते एकवरी state filler होएगा, एकवरी bend filler होएगा, एकवरी state filler, एकवरी bend filler, ऐसे आव वारी वारी से रह्ते है लगए हुन्द है ठीक है, यह जड़ा barrel हुन्द है, यह वला, डॉबी बेरल दे डॉबी बेरल एक स्टेट फिलर एक बेंट फिलर एक बेंट फिलर ते इस बेरल नो कुमाली तुसी देखो टी लीवर दे इस पॉजीशन दे एक पॉल लगांद है डॉबी इस यो पॉल यह तड़ा पॉल होंता है जड़ा की इस रेचट नूँ इस डॉबी बेरल नूँ जो ही एक टी लीवर अगे पिछे मुवमेंट करता है ता इस नूँ नानल कुमाई जनता है ते उस दे नाल की साठी लेटेस चेन भी मूब करती रहंती ठीक है एसी इस तरह काम करते है इस हैटर से डॉबी देविच यह गेब ले डॉबी देविच जिस रहा ता नुदसिया है यह जड़ी अप्राइट रॉड है अप्राइट रॉड नूँ जड़ी मोशन मिलती पी दैट इस फिम दा बॉटम शाफ्ट ओकता लों जो ही बॉटम शाफ्ट रो यह up right rod R है, bottom shaft तो motion transfer हो रही है, इस up right rod नूँँ, यह up right rod की है, उत्ते नूँ move करेगी, तो नीचे भी जाएगी, reciprocating motion करेगी, ठीक है, ऐसरा उत्ते थले move करेगी, इस दे उत्ते थले move करें देनाल, जो की up right rod further T lever देनाल connected है, तो यह जड़ा T lever है, कदी B inward position दे जाएगा, जे B inward position अंदर ली जाएगा, ते A वाला A T lever दा portion outside जाएगा, एही होएगा न, क्योंकि up right rod, जो की connected है T lever देनाल, जे उस up right rod दी motion दे, up down motion देनाल, क्योंकि होएगा, एक और ही यहांते B, एह जड़ा B point है, T lever दा टॉप position है, यहांते अंदर ली जाएगा, तो दूसरा जाएगा, outward नो जाएगा, जे B position, outward नो जाएगी, बार नो जाएगी, तो A position अंदर नो जाएगी, देखो दी design ही होज़ा बने दा है, जे साड़ा B position, D lever दा, अगर outside वाल move करदा है, तो साड़ा जड़ा A position है, वो invert वाल move करेगा, ठीक है, मुन इस time ते असी देख रहे हैं, सब तो पहले, कि साड़ा जड़ा D knife है, D and E is your knife, D जड़ा knife है, that is in innermost position, तो जड़ा bottom knife है E, that is in your outward position, यह invert position होगी, यह outward position होगी, जो ही invert position होगी, तो की होएगा, जड़ी साड़े को top hook है, P, P, top hook P, इस knife तो ते drop होगी, इस knife तो तो की होगी, drop, ते जो ही, यह T lever, अपनी position change करेगा, पिच्छन हो जाएगा, selection हो उन्तो बाद, जो दो हो, साड़ा top knife forward position ते आया, तो जड़ी साड़ी top P hook है, तो इस ते drop होगी, जो ही, drop होके इसने अपनी backward position, इकोरी अग्गे जाना है, reciprocate करना है, अग्गे, पिच्छे, अग्गे, जे A अग्गे जाएगा, ते A पिच्छे जाएगा, A position, जे top वाली position पिच्छे जाएगी, ता A position अग्गेन हो आएगी, उन्हें स्टम चे सी figure देविच की देख रहे हैं, कि साड़ी को जड़ा, top knife है, और forward position ते जो ही forward position ते है, जो जड़ी top hook P है, वो इस knife जोत्ते drop करेगी, drop करन तो बाद, जो ही साड़ी को T lever अपनी position चेंज करेगा, इन backward position ते जाएगा, ता जड़ा साड़ा knife है, वो P hook नो खिचेगा, outward position ते नाल, outward direction बाल, जो ही साड़ा, T lever अपनी position चेंज करेगा, backward position ते जाएगा, तो ओन अपने नाल की है, P hook नो भी backward position ते खिच के लाजएगा, जो ही वो खिचा जाएगा, तो साड़ी जड़ा, अपराइट M N C, वो दी position चेंज हो जाएगी, that will become M dash N, जड़ा M position ते ही, वो अपनी position तो जो ही खिचा जाएगा, तो वो position ते आजएगा, M dot, M dash N ते, एप पोजिचा जाएगा, जो तो A position लेगा, तो सड़ा जड़ा, A सड़ा हैगा, Jack Lever FGH, एभी खिचा जाएगा, इस position बाद, जो तो Jack Lever भी खिचा गया, तो K जड़ी K V quats है, एभी खिची जाएगा, तो साड़े को जड़ी shaft है, वो lift हाजेगी, shaft उत्ते नूँ lift हाजेगी, तो टॉप लाइन ऑफ शैट बना देगी, सब तो पहले तुसी एक्स्प्रेइन करना कि तुसी figure तविच की में जिसरा है, एक औरी फेर रपीट का दना है, एक औरी की, तुसी figure तविच की देख रहे हैं, कि साड़े को जड़ा T lever है, वो invert position थे ह करना, जड़ा साड़ टॉप knife D है, वो भी invert position थे है, जदो हो invert position थे है, जड़ा top hook है P, वो उस जड़ी top knife है, उस ते drop करेगी, ता जो ही साड़ T lever अपनी position change करेगा, जो ही जो ही वो backward position बाल जाएगा, ता वो जड़ी top hook P है, उसनो भी खिच के लाजेगा, उस ते खिचन दे नाल की है, जड़ी साड़ी upright MN है, वो अपनी position change कर लेगी, क्योंकि ओधी position भी खिच के एस position दे आजेगी, वो अपनी position लेगी M dash N, यह वो ली position लेगी, जो ही है खिची गी तो ओधे नाल साड़ी को जड़ा एस साड़ा jack lever है, यह भी खिचा जाएगा backward position थे, जो तो जो ही जो ही है backward position थे खिचा जाएगा, यह साड़ा jack lever उत्ते नूँ move करेगा, jack lever उत्ते नूँ खिचा जाएगा, V course भी case यो V course यह भी खिचे जानी है, ते साड़ी जड़ी shaft है, और भी top position बार lift हो जाएगी, ते साड़ी को top line of set बना देगी, स्पोज एही shaft सानू next pick थे भी अब उस case ते की होएगा, यह नाली explain करना है, उस case ते की होएगा, जे एही same shaft सानू अगली pick थे भी lift चाहिएगी है, उस case देविच की होएगा, कि साड़ी को उस time थे, B backward position थे जाएगी, ते A forward position वाल move करेगा, जड़ा top knife D है, वो खाली पिछे नू चल ज़ेगा, जड़ी position होएगी, top थे सी होएगी, bottom थे आजेगी, bottom knife थे, उन अगर एही same pick सानू, नेक्स पिक थे भी up चाहिएगी है, उस case देविच जड़ा top knife है, वो backward position थे चल ज़ेगा, जड़ा E knife bottom है, वो forward position थे आजेगा, जो इस तरह ऐसी, और A forward position थे आगया, D, top knife, backward position थे चला गया, उस case देविच होएगा, जड़ा Q hook है, वो इस bottom knife थे, bottom knife E, औरे उत्ते डिगेगी जो ही और उत्ते डिगेगी, जो ही सड़ा bottom knife है, वो backward position थे जाएगा, तो उस case दे, जड़ी upright M है, वो अपनी position चेंज का लेगी, M N-, M N- बंजेगी, क्योंकि, जड़ी सड़ी bottom जड़ा knife है, E, वो Q hook नों खेच के, पिछे नों लेगे, इस position बाद, ठीक है, जड़ो इस हुख नों खेच के, पिछे लाजेगा, तो अप्राइट M N, वोरी position चेंज हो जएगी, वो M N- थी position लेगी, जड़ो M N- थी position लेगी, तो उस case दे भी सड़ा जड़ा FGH bulk lever रह, वो खिच्या जाएगा, ठीक है, वी course भी खिचे जानगी है, तो एवली जड़ी shaft है, वो फे द्वारतों की है, लिफ्ट वजीगी, ठीक है, अगर सानू, पिछली पिकते जड़ी, पी क्या होदे case ते, एवली shaft अपसे, अगर सानू, नेक्स पिकते भी एवली shaft lift चाहिए है, तक उस case दे भी, उस case दे, नेक्स पिकते, bottom hook, ते bottom knife कम करेगा, पिछले case दे बिच किसी, अगर एवली shaft lift हो किसी, अगर एही same shafts अनू, नेक्स पिकते भी आप चाहिए है, ता, bottom hook, ते bottom knife, दोने मिलके, इस, with the help of this, jack lever, इस shaft नू, लिफ्ट करतेंगे, किसी, कि तुसी figure दे बिच की देख रहे हो, एक invert position दे है, दूसरा, bottom knife, आउटवर्ट पोजीशन दे है, फिर अगले case से की है, अगर एही same shaft सानू, अगली पिकते भी आप चाहिए है, तो, उस case दे बिच जड़ा, bottom knife है, वो invert जाएगा, ते top, जड़ा knife है, वो वो जड़ी upright है, वो अपनी position change कर लेगी, वो it will assume the position, M and dash, उस दे नाल किया सा double jack lever, jack lever खिच जाएगा, V quarts खिच जान गिया, ते साथी sharp जड़ी है, लिफ्ट हो जेगी, अगली जड़ी जड़ी, दोबी है, head to slay ड़बी, बट इस दी एक problem है, that is the lateral movement of the heel shaft, अगर तुसी ड़ विच देखोगे कि एक ही jack lever, एक ही jack lever देनाल, असी दो quarts बनके, इस एक single lift, single shaft में lift करते हैं, but यह जड़ी lifting होगी, यह थोड़ी balance नहीं थी, lateral movement हों थी, means किसे side तो थोड़ी नीवी रहेगी, किसे side तो थोड़ी उच्छी रहेगी, उस देनाल कि यह साथी को balance shed नहीं बन पन यह इस particular ड़बी दी problem है, ठीक है, next इस ड़बी रहेगी, इस ड़बी रहेगी मैं तो पहले रहेगी, कि दो तरहां दे feeler यूज किते हैं, इक state feeler, sy is your state feeler, and ty is your curved feeler, और bent feeler, sy is your state feeler, and ty is your bent feeler, यह curved feel, जिछ curve ज्यादा पही हुंदी है, ठीक है, एनू sy नू state feeler का दने, ty नू curved feeler, और bent feeler, तो यह दोने जड़बी feeler है, यह this is your x, इस x rod ते sported हुंदी है, ठीक है, एन S position देदा से, ty, ty is your state feeler, and sy, sorry, sy is your state feeler, and ty is your curved feeler, यह जड़े दोने feelers हुनदेने, यह x rod ते, set हुनदेने, ते, एक किस्तरा set हुनदेने, दोबी देने चे, एक state feeler हुनदा है, एक curb feeler हुनदा, फिर एक state feeler, एक curb feeler, एक straight filler, एक curve filler, एना filler दे नीचे, I is your doby barrel, एक doby barrel हुंदा है, इस position दे एक straight filler आएदा, एक curved filler, straight filler, curved filler, एना दे down position दे इस उनना दे नीचे, एक एक doby barrel हुंदा है, उस doby barrel दे उत्ते, आधी असी lattice change design दी चड़ा हुंदा हुंदा हुदा, J is your lattice, एक design दी chain बनाई हुंदा हुंदा है, ठीक है, एक lattice देखो design किसे रहा हुंदा है, एक wooden chain हुंदा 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 हुं पूल्स हों दिया, ए ए लैटेस है, वुड़न लैटेस, इस डबल रो, एक रो उत्ते हों दिया, एक रो निज्ची हों दिया, जिनिया एक, जड़ी एक रो है, वो कपड़ेच एक पिक नूँ रिप्रेजेंट करती है, उन एक लैटेस तुसी की यह दो पिक्स वास्ते सकती हो, एक रो फोल्स है, एक पिक नूँ रिप्रेजेंट करती है, एक नमबर, इस रो फोल्स नाल, एक नमबर पिक पेगी, जड़े एक दूसरे रो फोल्स ने, एदे नाल, दो नमबर पिक पेगी, कपड़ेचे, जो तो दो पिक्स पैजन गिया, ता एक वली लैटेस की है चेंजो हैं जगी अग्ली लाट्स आजएगी और चभी दो रो रो अफ ऐसे तरही उन तें नभर पिक पाएगी चाल नोबर पिक पाएगी सो एक है इक लाट्स दे भूपило वो स्न तो नूमब्र पिक पंती है, एक लेतिस जे नाल कप्ड़ेदे चे दो ही पिक्स पाह सकती है, दो पिक्स तो पाद एक लेतिस अबड़े अच्योल मस ज़ेगी, ते, दूज्या पॉइंट कि एक लैटे से विचे मौलो एक ने एक लैटे से विचे जिन्ने एह होलस होंगे, उन्ही उस डॉपी दी कपैस्टी बारे इंडिकेट करता है, मालो एक रोव दे विचे, चोबी हो उसने, तह आही कमांगे वो चोबी लिवर दी डॉपी है, जिनने इक रोवदे विच्छ होल्स होंगे that represents the capacity of the Dobby कि Dobby दि कपैश्टी की है अगर इदे एक रोवदे विच च्छती होल्स ने ता असी कमागे च्छती jack 이지 Reeve pocket Dobby है अगर इक रोवदे विच चाली होंगे ता असी कमागे एच चाली jack leúcравляDobby है जिनने एक नमबर और एक रो होल्सुन खे, उन्यी Candi capacity पारए दा सकता है, अगर एक रोः बीच चो भी होल्सुन घ ताशी कमाँगे ज्ख लिवर्धी कि टॉपी है अगर एक रो बीच चटी रो रो होल्सुन घ ताशी कमाँगे एग श्टी Jack लीवर्धी सब्सक्राइब, है अधियर कर दिया है बार केसे तो पैर्स वे आपन देने एक नंबर पिक नो रिप्रेस्टिके कर दिया है अगली लेक्रता साइए डियर दो नंबर लेक्रता साइए और ची गुप तो भेता गत्या है तो यह ची content नोट करोगे, यह बैरल लगा, ठीक है, इस बैरल हो ते आवली चेंज चड़ी दी, चड़ी मैंता नूँ ए थे समझा रहा है सी, एरी चेंज बड़ी लंबी बड़ी हुंदी, जे इस यो, लेटिस चेंज, ठीक है, हुन अगर यह बैरल को मेंगा, ते यह चेंज को मैंता हु कि एक लेटटर्स दे नाल, एक लकड़ी हुन दी है, एक लेटटर्स दे बचे डबल रोव फोल सुन देने, जो दो दो पिक्स पे जाने गिया ते यह बली लेटर्स किया, चेंज होजेगी, ते अगली लेटर्स आजेगी, उन ए जड़ी चेंज है, इस बैरल दिद ते चेंज होएगी जदो एवला W इस यो पॉल, W इस यो पॉल, जड़ा कि अगर इस बैरल नो कुम आएगा, तो चेंड भी कुमेगी, क्योंकि चेंड रुत्य चड़ी दिया, जे बैरल कुमेगा तो चेंड कुमेगी, वह मालो एक लेटेस देनाल दो पिक्स पैगी है, उन अग अगली लेटेस फ्रंट ते आजेगी, ठीक है, अगली लेटेस फ्रंट ते आजेगी, ते वह अपनी फदर, उस लेटेस जनाल असी फदर कप्ड़े चेंड पिक्स इंसर्ट करांगे, तीजी ते चौक्ती, एसे तरह ही ये सारा परशास की है, चलता जाएगा, ते इस अगली है, ये अपराइट रोड है, ये नों मोशन आ रही है, बॉटम शाफ्ट, बॉटम शाफ्ट, बॉटम शाफ्ट तो ये मोशन दे रही है, अपराइट रोड नों, अपराइट रोड फदर कनेक्टिट है, टी लीवर ते नाल, टी लीवर ते टॉप ते, टॉप लग गा है ठीक है P is your top hook Q is your bottom hook यह दोने जड़ियों hooks ने MN MN upright गी है ओधे नाल connected है ते MN upright दे center ते यह साथा jack lever लग गेदा है FGH FGH is your jack lever ते jack lever दे नाल with the help of cord आसी heel shaft बनी दिये ठीक है जो ही जड़ी साथी top hook है अकर top knife तो ते डिगेगी तो जो ही साथा जड़ा टी lever है पिच्छन हो जाएगा तो यह जड़ी top knife है इस top hook नो खेच के लाजेगी वोदी position change हो जेगी MN तो M-N हो जेगी जड़ा jack lever दे खिच्छा जाएगा साथी एवली shaft lift हो जेगी अगर साथा नो नेक्स पिखते भी एवली shaft lift चाहिए उस case ते B खाली backward position दे आएगा तो उस case ते उन फदर जड़ा bottom knife है वो forward position दे जाएगा उस ते Q वाली hook उस ते गिरेगी जो ही है इसनो खेच के लाएके जाएगी ता साथी MN जड़ी अप राइटा हो थी position change हो जेगी M N- ते jack lever खिच्छा जाएगा same shaft lift हो जेगी इस particular topic चे दरता हम दस्या कि दो तरहां दे filler use किते हैं एक straight filler एक curve filler S-Y is your straight filler and T-Y is your curve filler the M machine दे फिट उन्दे एक straight S position दे फिट उन्दे एक straight filler, a curve filler, a state filler, a curve filler the A state filler, a curve filler दी एक पुरी लंभी रो हों दिया उसे निचे आए वाला barrel लगा हों दा है जिसे ना रेचेड वील हों दा होसे तरह हों दा है तो यह दा पॉल हों दा है जो कि T-Liver दे connected हों दा है इस barrel दिखते है असी अपनी lettuce दी chain button change दाई हों दी है यह that is your button chain ठीक है यह लकडी दी बनी हों दिया अचे टू पेर्स ओफोल्स हों देने ठीक है एक रो होल सी वो represents कर दी है वो एक पिक नू कपड़े चे कंट्रोल कर दी है तो एक lettuce देना तुसी दो पिक्स कपड़े चे कंट इंसर्ट कर सकते है दो पिक्स दे बाद अगली lettuce की ते जिनने number of row एक row दे भी छोणगे that represents the capacity of the top P ठीक है यह इस दा थोड़ा working सी सारा कुछ दसनतों बात उसी है दसना है की अगी देख रहे हैं की टॉप नाइफ अंदर है वो तो टॉप कुरते गिरेगी ठीक है ते अपनी जड़ी है M अपनी पॉजिशन चेंज कर लेगी that will take the position M-N वह ना साड़ा जड़ा की है अगर अगर एही सानुषे सेम शाफ नेक्स पिकते भी अप चाहिए उस केस दिक्या होएगा साड़ा जड़ा की गंदिया है टॉप नाइफ है वो खाली back position दे जाएगा तो साड़ा जड़ा बॉटम नाइफ है इंवर्ट पॉजिशन दे जाएगा उस केसे विचे क्यों हो इस ऐट प्री जड़ा जड़ा दे पॉजिशन दे प्रका सलुप चलुफ तो साड़ा प्री मिचीन यूट दे उस वेलं मिचीन देड़ा ब्लेट आँड आट बोॉजिशन दे laundry लिए टले पर की कर यह वो और तो पारविण दे दॉण सी दिख के गर एक straight filler, cut filler, तो यह पूरी मashीन ते, एक straight filler, एक cut filler, straight filler, एक cut filler, वोना सारे filer दे निचे, बहुत सारे filers होंदेने, straight te cut, दे लाऊंदेने, वोना दे निचे barrel लगे होंदे, barrel दो आसी button changed, उन्दी तो ठीक है, तो इस barrel रोटेट करने, एक पोल लगा जो की थी लबर दे बॉटम दे रिखेंधा जो की इस वैर उनु जो ही इक लेटस नाग दो पिक्स कंट्रोल कर सकते हैं लेटस ने चेंज होना उसनों चेंज कर आंदे कम आसी करें with the help of this पोल, जो यह दे थोड़ी construction and working है, यह थे थोड़े डिफेक्ट्स कीन है, वो कहा रहा है कि excessive wear and tear, wear and tear बहुत जाद है, slipping of needle collars, needle collar दी slipping हो सकती है, difficulty in making repairs, repairs करन्दे विच भी दिक्कत हो सकती है, and then lack of stability, stability वीज दी काटा है, so मैंनों उमीद है कि तो मेरे वोलों दित्ता है lecture समझ आगा, अगर किसे तरह अंदी कोई confusion होईगी, तदो ही मैंनों दास सकते है, thank you.